हाय फ्रेंड्स तो आज हम ले आए हैं एकदम न्यू वीडियो मतलब कि कोई खाने का वीडियो नहीं है। बाकी तो आप इंट्रो देख के समझ ही गए होंगे। तो ये हमने कैसे बनाया है और कितने कम सामानों में बनाया है, चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है शीशे की तीन छोटी छोटी कटोरियाँ और तीन छोटी छोटी ग्लासेस। बाकी इसकी जगह पे आप कोई भी ग्लास इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे स्टील की या कुछ भी आप ले सकते हैं। तो आप इनका साइज़ देख सकते हैं, एकदम छोटे छोटे हैं ना तो बगैर अगर आपको बड़ा चाहिए ग्लास तो आप बड़ा ग्लास में भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है फॉइल पेपर। अगर आपके पास प्लास्टिक वाली सीट मतलब मोटी सीट अगर हो तो उससे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने फॉइल पेपर से ही इसको बना लिया है। बाकी ये फॉइल पेपर से भी ना बहुत अच्छा बन जाता है। तो ये बस इसको क्या करेंगे, इसको दो तीन बार एकदम अच्छे से फोल्ड करेंगे ताकि ये हल्का सा ना मोटा हो जाए, क्योंकि फॉइल पेपर बहुत ही पतला होता है। तो बस इसको हल्का सा मोटा करना है इसी तरीके से मोड़ के। तो ये देखिए, बस इसी तरीके से इसको मोड़ लेना है। उसके बाद क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा किनारे से ना इसको हम सेट कर देंगे, मतलब हल्का सा ऐसे गोल टाइप में इसको कर देंगे ताकि ये बस छोटा छोटा रहे, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है हमें। तो ये देखिए, सब बस इसी तरीके से सारे मतलब जो फॉइल पेपर है हमने इसको कट करके इसी तरीके से रख लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, मतलब किसी सुई की सहायता से या किसी भी चीज़ से आप इसमें बीच में हल्का सा इसमें मतलब होल कर दीजिएगा ताकि जो हम रुई की बत्ती इसमें लगाए ना वो एकदम अच्छे से फंस जाए। तो ये देखिए, बस इसी तरीके से क्या करेंगे, सारी दिया को मतलब हम जो रुई वाली बत्ती है इसी तरीके से हम बना के इसको तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने छः सात जो रुई की बत्तियां हैं इसको बना के तैयार कर लिया है। बाकी अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप इसको ज़्यादा भी बना सकते हैं। तो अब हम ये क्या करेंगे, यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा थोड़ा पानी कटोरी और ग्लासेस में, क्योंकि आज जो हम दिया बना रहे हैं ना वो पानी वाले दिया हैं और एकदम इतने अच्छे से जलते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है कुछ वेस्ट, मतलब कि कुछ जैसे घर में कुछ भी सामान ऐसे पड़े रहते हैं ना, आप उनका इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ ग्लास में जो हमने ये प्लास्टिक वाले जो फूल लिए थे ना, इसको हम ग्लास के अंदर डाल देंगे। तो ये डालने से ना तो बहुत ही खूबसूरत इसका कलर भी आता है और आप लास्ट में आप इसको देखिएगा ये इतना खूबसूरत लगेगा ना कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो ग्लास में तो मैंने प्लास्टिक वाले फूल का इस्तेमाल किया है। उसके बाद हम कटोरी में क्या करेंगे, गुलाब की कुछ पंखुड़ियाँ मैंने इसमें डाल दी है। बाकी आपके पास घर में कुछ भी अगर जैसे वेस्टेज सामान हो ना, आप इसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये सब कुछ मैंने डाल दिया है पानी में। अब हम यहाँ पे डालेंगे बस एक चम्मच तेल, और एक चम्मच तेल से आप कम से कम ये जो हम दिया बना रहे हैं ना, ये आप पाँच से छः घंटे तो एकदम आराम से इसको जला ही सकते हैं।
और ये बिल्कुल भी बुझती नहीं है, मतलब बंद भी नहीं होती है। एकदम आराम से ये पाँच से छः घंटे एकदम आराम से एक चम्मच तेल में बिल्कुल आराम से ये दिया जो है जलती रहती है। तो ये देखिए सब में हमने ऑयल डाल दिया है। तो ऑयल डालने के बाद क्या करेंगे, जो हमने रुई वाली बत्ती बनाई थी ना, इसमें जो ऊपर का इसका पोर्शन होता है इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, ताकि जब इसको हम जलाएं ना तो ये अच्छे से जल जाए और बुते भी नहीं। तो बस इसको हल्का हल्का इसमें तेल लगा देना है ऊपर। उसके बाद क्या करेंगे, इसको इस कटोरी में रख देंगे हम। तो बस इसी तरीके से सारी जो रुई वाली बत्ती है ना, इसमें हम ऑयल लगा के और इसको इसमें डालते जाएंगे। तो ये देखिए पूरा एकदम अच्छे तरीके से तैयार हो चुके हैं ये दिए। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल एक चम्मच दिए में आप सोच भी नहीं सकते हैं कि इतने टाइम जलेगी। तो चलिए मैं इसको जला के भी आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितने आसानी से एकदम नॉर्मल तरीके से जल भी जा रही है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और ये दिए इतने खूबसूरत लगते हैं ना कि आप यकीन करिए, आप जब एक बार इसको बनाएंगे ना और अपने घर में आप इस Diwali में जलाएंगे ना, तो लोग ज़रूर पूछने वाले हैं कि ये आपने कैसे बनाया है। तो एक बार आप इसको बना के ट्राई करिएगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगा और बहुत ही हेल्पफुल होगा कि अगर एक चम्मच तेल से इतने इतने घंटे अगर कोई दिया जले तो फिर तो बनाना बनता ही है ना। तो ये देखिए मैंने आपको लाइट ऑफ करके भी दिखाया है, इसका मतलब ये कितनी खूबसूरत लग रही है ना, क्योंकि इसमें जो गुलाब की पंखुड़ियाँ और प्लास्टिक के फ्लावर्स मैंने अंदर डाले हैं ना, इसकी वजह से इसका जो कलर है और लुक है ये इतना मतलब अमेजिंग लग रहा है ना कि आप जब सामने से इसको देखेंगे तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो ये देखिए ये देखने में जितने खूबसूरत लग रहे हैं, बनाने में भी उतने ही आसान होते हैं और जलते तो पाँच से छः घंटे एकदम आराम से ही जलेंगे। तो बस अगर ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो इस Diwali में आप भी ये दिए बना के जलाइएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।